होली के दिन करे ये छोटा सा तोटका मिंटों में दूर होगी बड़ी से बड़ी समस्या जोतिश में कुछ ऐसे तोटके बताएं गए हैं जिन्हें अगर होली पर किया जाए तो बड़ी से बड़ी समस्या का भी समाधान हो जाता है होली तथा दिवाली को तंतर शास्त्र में बहुत महत्व दिया गया है कहा जाता है कि इन दोनों ही दिनों में की गई कोई भी साधना जरूर फलती है और तुरंत असर दिखाती है जोतिश में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिनें अगर होली, दिवाली पर किया जाए तो बड़ी से बड़ी समस्या का भी समाधान हो सकता है होली की राग को अपने घर के चारो ओर दर्वाजे पर छिनक दे इससे घर में मौजूद नकरात्मक शक्तियां दूर हो जाती हैं सभी समस्याओं को दूर करने के लिए गाई के गोबर में जौ, अर्सी और कुश मिला कर छोटा उपला बना कर सुखा ले इसे घर के में गेट पर लटकाने से घर में रहने वाले सभी लोगों की समस्याओं दूर हो जाती हैं सभी इच्छाओं की पूर्ती के लिए होली के दिन भगवान महादेव की पूजा करने से व्यक्ति की सभी इच्छाएं पूरी होती है और जीवन का समपूर्ण सुक मिलता है शिग्र विवाह के लिए होली के दिन सुभर एक सावत पान के पत्ते पर सावत सुपारी तता हल्दी की गांट रखकर शिवलिंग पर चड़ाएं और बीना पीछे मुड़कर देखे वापस घर लोट जाएं अगले दिन भी इसी प्रयोग को करें इससे जल्दी ही विवाह का योग बनता है रोगनाश के लिए अगर कोई आसाध्य बिमारी हो जाए जो किसी भी उपाय से सही नहीं हो रही तो होली की रात को तुलसी की माला से ओम नमो भगवते रुद्राय बृतार्क मध्ये संसिताय मम शरीर अमृत कुरु कुरु स्वाहा मंत्र का जाप करें जल के दिन एक साबुत पान गुलाब का फूल और कुछ बताशे रोगी के उपर से 31 बार उसार कर चौराहे पर रखने से भी रोगी तुरंट ठीक हो जाता है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर अवश्य करना आप हमारे चैनल पर नए साथ में वेल आइकन भी धबा देना ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद आपका दिन शुब हो